हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू स्टेडी न्यूज गुप्त काल की विरासत को संजोए हुए दसफतार मंदिर जो गुप्त काल की बची धरोरों में से एक है ये देव परतिमाओं की अनोखी मुद्रा वाली यहां की कला कृतियां सिल्प कला की बेजोड विरासत मानी जाती हैं दसफतार मंदिर कला और पूरतातु का वो बेस कीमती नमूना है जिसकी हर कृति और सीला लेक गुप्त काल की आखरी विरासत है तो जानेंगे इस दसफतार मंदिर के बारे में सो लटस इस्टार्ट दसफतार मंदिर उत्तर प्रदेश के ललित पूर जिले के देवगड में इस्टित है यह भगवान विश्णू का मंदिर मना जाता है ऐसा मना जाता है कि यह मंदिर गुप्त काल में बना था यहां आप भगवान विश्णू के दसफतार के दर्सन कर सकते हैं और मंदिर के द्वार पर गंगा और यमनादेवियों की नकासी की गई है पट्टी पर वैश्नो पॉराड कत्हाओं की नकासियां भी की गई है गुप्तकार में बना ये मंदीर, वर्गाकार चबूतरे पर सीडी से चहने पर मंदिर बना हुआ है यह मंदिर देवगड में बेतवा नदी की किनारे बसा छोटा सा कस्बा है जो भगवान महावीर वन्य जीव अभ्यारण के अंतरगत आता है दसवतार मंदिर पंचायतन सैली में बना हुआ है दसवतार मंदिर विश्व का एक लोता मंदिर है जहां भगवान विश्णु के दसवतारों को एक ही साथ दर्साया गया है इसी वज़े से इसे दसवतार मंदिर के नाम से पुकारा जाता है इस मंदिर को इसलिए भी स्रेष्ट माना जाता है क्योंकि यहां रामायड और महाभारत के देव प्रतिमाओं को भी दर्साया गया है यहां की मुर्तियों में भारतिय दर्सन के सभी प्राचिन धार्मिक चिन्नों जैसे हाथी, संक, पुस्प, कमल का समावेस किया गया है जो देश के दूसरे हिसों की सिल्प कृतियों में नहीं मिलता यह दसवतार मंदिर का कलात्मक द्वार है जहां पर कई देवी देताओं की मुर्तिया नकासी की हुई मिल जाती है यह भगवान विश्णों की मुर्ति है जो द्वार पर ही बनी हुई है ये दसवतार मंदीर पे बने हुए देवी गंगा की मूर्ती है इस मूर्ती में आप नरो नरायन की मूर्ती देख सकते हैं ये गजलच्मी और मूर्तियों में सबसे लोग प्रिय गजेंद्र की मोक्ष मुद्रा में मूर्ती है जिसमें भगवान विश्णु को अराम करती हुए दिखाये गया है कई इतिहासकारों द्वारा दसवतार मंदीर का निर्मण पांचवी सताबदी के अंत और छटी सताबदी के सुरुवात की दिनों के बीच लगाते हैं लेकिन कई इतिहासकार या इसपष्ट नहीं कह पाएं हैं कि इस मंदीर का निर्माड कब हुआ था लेकिन इस मंदीर में बनी मुर्तियों से ये पता चलता है कि इस मंदीर का निर्माड लगभग छटी सताबदी में हुआ था इस मंदिर में रामाड और कृष्ण रीला से संबंधि द्रिश्यों का चितरण बहुत ही कलापूर सैली में किया गया है इस मंदिर का सिखर अधिकूचा नहीं था जो अब काफी ध्वस्त हो गया है इस मंदिर का निर्माड किसने करवाया था इसकी जानकारी भी इतिहास में प्राप्त नहीं होती तो ये थी पूरी जानकारी दसवतार मंदिर के बारे में धन्यवाद